कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तभी उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वो एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तभी वहाँ उसकी वाइब बोनी आती है और उसे कहते है कि वो पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम के एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एन इंसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगह तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना की क्यूइन सबसे कह रही होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और अगर ऐसे ही हालात रहे तो उन्हें सर्वाइब करना मुस्किल हो जाएगा चाल्स और उसकी टीम भी सेवेना की खोज करते हुए उसके बहुत करीब पहुँच चुके थे बिली पानी की तालास में आगे बढ़ रहा था उसे अपनी फैमली के लिए प दोस्तों के सामने अपने डैड की बहुत तारीफ कर रहा था तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ आ रहा है और उसके पीछे बैफैलो का एक ग्रूप पड़ा हुआ है जूनियर खुस हो जाता है कि उसके डैड इतने मुसीबतों का सामना करते ह उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बैफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बह जाता है जूनियर के दोस्त उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जाता है पर वो बहुत गुस्से में होता है और वो बि बिली अपने दोस्स सोक्राटीज के पास जाता है और कहता है कि उसे उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमिली को पानी की जरुरत है और उसे अपने बेटे जुनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है सोक्राटीज उससे कहता है कि वो कहीं जाने वाला है क्योंकि वो यहां बहुत खुस है बिली अकेले ही जाने लगता है सोकरटीज उससे बताता है कि जब तुम रिवर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें वैली अपदेद को पार करना होगा यह सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उससे पूछता है कि यह वैली अपदेद क्या है सोकरटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहां बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहां आने वाले को जिंदा नहीं छोड़ता है वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत ही डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सोकरेटीस था वहां पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहां एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो उसकी तरह बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भा करते हैं वहां सोकरटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उस ने उस दिन वहाई एक अलग ग्रियेचर को दिखा जिसे इनसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहां से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं उन सब को वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़ह से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डै इलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पाल्तू मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारों एनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ति करने लगते हैं बिली और सोकराटीस वहां के कॉन्फरेंस रूम में पहुंच जाता है जिसे देखकर वहां के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं ओनर वहां का हंटर को आवाज देता है हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को सूट करने लगता है बिली उससे बचने के लिए वहां के पू पर वो सारे मिलकर उस होटेल के कमरे को पूरी तरह से बरबाद कर देते हैं। सूट करके बेहुस कर देता है। वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे। पर उनके साथ बेफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं। वो सारे एनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे। तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहाँ आता है। वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है। पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है। वो उसे माने लगता है। और गलती से बटन दबने की वज़े से वो मिसाइल वहाँ के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है। पर वो फटती नहीं है। तोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है। तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और राइनो के टीम उनकी मदद के लिए आई है। वो सारे उस डैम को तोणने लगते हैं। डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था पर इतना काफी नहीं था। तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है। वो तुरंत एक लगड़ी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है। और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है। और वो फट जाती है। डैम अब तूटने लगता है। उसमें से पानी के फुआरे आने लगती है। और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है। सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते हैं। सोकरेटीस भी बिली के पास आ चुका था। और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई। सारे जानवर वाँ खुशी खुशी रहने लगे। माया और उसके डैड भी ये देख कर खुश थे। और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक और शेर दे वीडियो। प्लीज सब्सक्राब तो मैं चानल और प्रेस्ट बेल इकन